नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं NIOS Class 12 का history का TMA सॉल्व, जो कि इंग्लिश मीडियम में है। सारे के सारे आंसर आपको बिल्कुल सॉल्व मिलेंगे। हमने NIOS Class 12 के अदर सब्जेक्ट के भी TMA बना दिए हैं, जो कि हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में अवेलेबल है। मैंने प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से जाके आप अपने सब्जेक्ट की TMA कंप्लीट कर सकते हैं। TMA सबमिट करने की लास्ट डेट जो है 31 जनवरी है उन स्टूडेंट के लिए जो अप्रैल 2024 में एग्जाम देने वाले हैं, और जो स्टूडेंट अक्टूबर 2024 में एग्जाम देंगे उनके लिए लास्ट डेट 31 जुलाई है। तो TMA अपने टाइम पे सबमिट कर दीजिएगा, बाकी एग्जाम फीस को भी टाइमली सबमिट कर दीजिएगा। अगर आप इसका PDF परचेज करना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथ ही अगर आपको हैंड रिटन TMA चाहिए तो बहुत ही नॉमिनल चार्जेस पे हम हैंड रिटन TMA भी प्रोवाइड करते हैं, तो उसके लिए भी आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस हम आपके लिए और भी लेकर आते रहेंगे, जिसमें हम TMAs, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और NIOS से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट आपको देते रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना टाइम वेस्ट करे। सबसे पहले चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि TMA कितने मार्क्स का है। तो history का TMA जो है आपका 20 मार्क्स का होता है। 20 मार्क्स जो है कैसे होता है ये भी मैं आपको बता दूं। किसी किसी सब्जेक्ट में आपका 20 मार्क्स का TMA होता है, किसी में उससे कम का होता है। होता है क्या एक्चुअल में, जो आपका थ्योरी एग्जाम होता है उसका 20% मार्क्स आपका TMA होता है, यानी 100 का 20% 20 मार्क्स, यानी आपका जो एक TMA है 20 मार्क्स का हो जाएगा। और जो आपका थ्योरी एग्जाम है history का, वो आपका आएगा तो 100 मार्क्स का, लेकिन उसको कन्वर्ट करके 80 में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, अब जो है मैं आपको बता देता हूँ TMA बनाना कैसे। आपको ए फोर साइज की प्रैक्टिकल शीट लेनी है, उस पर जो है आपको लिखना है। चार चीज़ें जो है आपको ज़रूर मेंशन करनी है। वो चार चीज़ें क्या हैं, आपका नाम होगा, एनरोलमेंट नंबर होगा, सब्जेक्ट होगा विद सब्जेक्ट कोड, और आपका ए आई। ए आई होता है आपका स्टडी सेंटर का नाम, जो कि आपकी आई कार्ड की ब्लू पट्टी नीचे जो दी गई है उस पर लिखा होगा। तो आपको आपके स्टडी सेंटर का नाम और स्टडी सेंटर का कोड जो है आपको उस पर डाल देना है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 पे, और आपको ब्लू और ब्लैक पेन का ही यूज़ करना है। ब्लैक पेन से आप क्वेश्चन नोट डाउन करोगे और ब्लू पेन से आपको आंसर लिखना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 है, answer any one of the following question in about 40 to 60 words. इसका हमने ए पार्ट करा है, mention the limitations of the inscriptions as an evidence for constructing history. इसका आंसर आपको दिख रहा होगा।
ठीक है, फटाफट से स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा, ठीक, क्योंकि टाइम भी कम है, आपको और भी सब्जेक्ट के TMAs बनाने हैं। TMA सबमिट फटाफट से कर दीजिएगा ताकि आप अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी जल्दी से कर सकें। मार्च में आपके प्रैक्टिकल होने हैं और थ्योरी जो है आपके अप्रैल में स्टार्ट हो जाएंगे। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। Answer any one of the following question in about 40 to 60 word. ये भी आपका 2 मार्क्स का क्वेश्चन है। ए पार्ट हमने इसका भी करा है। Ashoka advocated a universal religion, examine the statement. ठीक, अब इसका आंसर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, फटाफट से इसका भी स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा। तो आंसर क्या है? The Ashoka, the Mauryan emperor in ancient India, advocated a universal religion known as Dhamma. It emphasized moral principles such as non-violence, compassion, and tolerance. Although not a formal religion, Dhamma aimed at fostering ethical conduct and social harmony. Ashoka inscribed these teachings on pillars and rocks, promoting a universal moral code irrespective of one's religious belief. ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 आ जाता है। ये भी हमारा आंसर है any one of the following question in about 40 to 60 word. इसका हमने बी पार्ट करा है। इसमें डिफरेंस बिटवीन महलवाड़ी और रैयतवाड़ी सिस्टम बोला गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको महलवाड़ी सिस्टम के बारे में बताया गया है। The Mahalwari system and Ryotwari system were land revenue system during British colonial rule in India. The Mahalwari system revenues collected from group of villages typically belong to a community of landowners. In the Ryotwari system, individual peasant or ryots were directly responsible for paying revenue. Both systems aim to streamline revenue collection but differed in their approaches to assessing the and collecting the land revenue. ठीक है, तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर 3 जो है कंप्लीट हो जाता है। आंसर आपको सारे ब्लू पेन से ही लिखने हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 आ जाता है जो कि आपका 4 मार्क्स का है। आंसर है any one of the following question in about 100 to 150 words. 100 to 150 words में इसका आंसर देना है। हमने इसका ए पार्ट करा है। Examine the role of landed intermediaries in revenue collection during the medieval period. तो इसका आंसर यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। ठीक है, आंसर थोड़ा सा लेंदी होगा क्योंकि आपको ये 100 से 150 वर्ड में बोला हुआ है। तो मैं धीरे धीरे स्क्रॉल करता हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेते हुए चलिएगा। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट है, किसी भी चीज़ से रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन है, तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथ ही कमेंट करके भी पूछ सकते हो। हम ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट के रिप्लाई करने की कोशिश करते हैं। मोस्टली क्वेश्चन कमेंट्स के मैं रिप्लाई कर देता हूँ। बहुत ही रेयर होता है कि मैं किसी कमेंट का रिप्लाई नहीं करता हूँ।
तो आप कमेंट करके भी अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव आ जाता है, answer any one of the following question in about hundred to one fifty words. A part आ जाता है, analyse the causes of the fall of the Mughal empire. यहाँ पे हमने इसका आंसर कर लिया है, ठीक है। कॉजेस पूछे हैं मुगल एम्पायर, एम्परर के, एम्पायर के फॉल के, यानी उसके पतन के। तो यहाँ पे आपको इसका पॉइंट्स दिख रहे होंगे, पहले आपको दो पॉइंट दिख रहे होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, थर्ड एंड फोर्थ पॉइंट भी आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो चारों पॉइंट आपको कर लेने हैं। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि प्रोजेक्ट बेस्ड होता है वो आ जाता है, ठीक है। Prepare any one project out of the given below, ठीक है। इसका हमने ए पार्ट करा है। India witnessed many battles for supremacy among the many states that came up after the decline of the Guptas between 750 AD and 1200 AD. Still, that period contributed immensely in promoting culture. Make a list of contribution keeping the following points in mind. ठीक है, तो यहाँ पे आपको टेबल दे रखा है, तो इस टेबल को हमने पूरा कर दिया है। यहाँ पे सीरियल नंबर आ जाता है आपका, यहाँ पे राजा का नाम और रूलर का नाम, फिर उसकी डायनेस्टी कौन सी डायनेस्टी से है, उसके बाद किस फील्ड में उसने कंट्रीब्यूशन किया है, और फिर उस चीज़ का नाम बताया एक एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। Name of temple, art piece, literature etcetera. तो सबसे पहले यहाँ पे राष्ट्रकूटा का दे रखा है, तो यहाँ पे आपको मैं धीरे धीरे एक एक करके स्क्रॉल करते जाता हूँ, आप स्क्रीनशॉट फटाफट फटाफट लेते चलिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड आ जाता है आपका, उसके बाद ठीक है, इसके बाद थर्ड आ जाता है आपका मिहिर भोज। मिहिर भोज के आपका आ जाता है सोमेश्वरा थर्ड। उसके बाद आ जाता है Nandivarman two, Pallava dynasty architecture में शोर टेम्पल। उसके बाद Raja Raja Chola two, Chola dynasty architecture. इसके बाद आता है Paramara king Bhoja, Paramara dynasty science and literature, ठीक है। इसके बाद एट्थ आ जाता है आपका Vishnuvardhana Hoysala dynasty architecture, Hoysaleshwara temple, ठीक है। उसके बाद नाइन्थ जो है Vikramaditya six western Chalukya architecture में, ठीक है। उसके बाद टेंथ में आ जाते हैं आपके Prithviraj Chauhan poetry and chivalry.
इसी के साथ आपका असाइनमेंट पूरा होता है। आई होप आपको सारे आंसर अच्छे से समझ में आ गए होंगे। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हैंड रिटर्न TMA के लिए आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नॉर्मल पीडीएफ भी चाहिए हो तो आप उसके लिए हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो आपको किस असाइनमेंट की चाहिए तो वो कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा, उसकी वीडियो भी हम फटाफट लेकर आते रहेंगे। और किस टॉपिक से रिलेटेड आपको अगली वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching us, have a nice day, stay tuned with Educenter Delhi.